परिचाए बच्चों, आज हम एल्टी हाइडों, कीटोनों और कार्बोकसिलिक अमलों की रासाइनिक अभिक्रियाओं का अध्यान करेंगे सर, कार्बोकसिलिक अमल क्या होते हैं? कार्बोकसिलिक अमल वे कार्बोकसिलिक योगिक होते हैं, जिनमें कार्बोकसिल समू उपस्तित होता है अब मुझे कौन ये बताएगा कि कार्बोकसिल समू क्या होते हैं? सर, कार्बोकसिल समू में कार्बोनिल और हाइड्रॉकसिल समू नहित होता है बहुत अच्छे रमेश, हाओ तो इस अध्याय में हम कार्बोक्सिलिक अमलों के बारे में और अधिक जाने उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे LD हाइडों और कीटोनों की रासाइनिक अभिक्रिया का वाडन करना LD हाइडों और कीटोनों के उपियोग को समझाना कार्बोक्सिल समुह के नामकरण और सनचना को समझाना कार्बोक्सिल समुह के विर्चन की विथी बताना कार्बोक्सिलिक अमलों के भौतिक गुणों का एक संक्षिप्त विवरण देना कार्बोक्सिलिक अमलों के रासानी गुणों का वरणन करना और कार्बोक्सिलिक अमलों के उप्योगों का उल्ले करना रासाइनिक अभिक्रियाएं नाभिक रागी योगज अभिक्रियाएं नाभिक रागी योगज अभिक्रियाओं की क्रिया विधी वे योगज अभिक्रियाएं जो नाभिक रागियों के द्वारा प्रारंब की जाती हैं नाभिकरागी योगज अभिक्रियाएं कहलाती हैं। इस अभिक्रिया में एक नाभिकरागी, इलेक्ट्रॉन रागी, SP2 संकरित कार्बन पर आक्रमन करता है। कार्बन की संकरण अवस्था SP2 से SP3 हो जाती है और एक चतुष फल किये औलका ऑक्साइड मध्यवर्ती बनता ये मध्यवर्ती प्रोटॉन से अभिक्रिया करके योगज उत्पाद बनाता है। अभिक्रियाशीलता एलेक्ट्रॉनिक और त्रिविमिम प्रभावों के कारण नाभिकरागी, आक्रमन अभिक्रियाओं में एल्डिहाइड, कीटोनों की अपेक्षा अधिक्रियाशील होते हैं। त्रिविम रूप से कीटोन में दोगिल या ऐरील समूहु कार्बोनल कारण परमानों से सनलगन होते हैं, जबकि एल्डिहाइड के कार्बोनल कारण पर हाइडरोजन परमानों और एक ऐल्कल या ऐरील समूहु उपस्दित होता है। अता कीटोन के साथ योगज अभिक्रिया उत्पाद वनाने की संक्रमन अवस्था में तुलनात्मक रूप से अधिक बादित होती है। अता अभिक्रिया की गती धीमी हो जाती है। अधिक निर्बल इलेक्ट्रोन ग्राही होता है। और एक नाभिक रागी को आकर्शित करने की प्रबल प्रवृत्ति को प्रधशित करता है। नाभिक रागी योगज और नाभिक योगज विलोपन अभिक्रियाओं के कुछ महदबून उधारण। हाइड्रोजन साइनाइड का संयोजन शुद्ध HCN के साथ ये अभिक्रिया बहुत धीमी गती से होती है। अताह ये एक शार के द्वारा उत्प्रेरित की जाती है। जनित साइनाइड आयन प्रवल नाभिक इसने ही होता है और ये LD हाइडों और कीटोनों के कार्बोनिल समों से संयोजित होकर साइनो हाइडिन योगिक का निर्माण करता है। सोडियम हाइडोजन सलफाइट का संयोजन LDHIDO और KETONO की सोडियम हाइडोजन सल्फाइट के सांद्रविलियन के साथ अभी क्रिया कराने पर ये 22 सल्फाइट के योगज उत्पाद बनाते हैं. एल्कोहॉलों का संयोजन LDHID शुषक हाइडोजन क्लोराइट की उपस्तिती में एल्कोहॉलों के साथ अभी क्रिया करता है. पहले हैमी ऐसी टेल बनते हैं, जो एल्कोहॉल के दूसरे मोल से अभी क्रिया करके स्थाई ऐसी टेल बनाते हैं. कीटोन एल्कोहॉल से सीधी अभी क्रिया नहीं करते, पर एकांतर विधी के दौरा कीटेल का विर्चन किया जा सकता है. कीटोन, एथिलीन, गलाइकॉल से हाइड्रोकलोरिक गैस की उपस्तिती में अभिक्रिया करके जल और एथिलीन, गलाइकॉल, कीटेल का निर्मार करते हैं अमोनिया वा इसके व्यूत्पन्नों का संयोजन अमोनिया वा इसके व्यूत्पन्न अमलिय माध्यम में कार्बोनिल योगिकों के साथ अभिक्रिया करके मध्यवर्दी उत्पात बनाते हैं जो जलकेड़ों उन्मूलन दुरुत निर्जली करन त्वारा इमेन वियुत्पन्नों के रूप में अंतिम उत्पाद बनाते हैं। Z बराबर एलकिल, हैरिल, OH, NH2, C6, H5, NH, NH, CO, NH2 हो सकता है। अपचयन, हाइड्रो कार्बनों में अपचयन, LD हाइड्रो कार्बनों में अपचयन, LD हाइड्रों और कीटोनों को हमल गमित जिंक और सांद्र हाइड्रो कलोरिक अमल की अभिक्रिया द्वारा हाइड्रो कार्बनों में अपचयित किया जा सकता है। ये कलीमेंसन अपचयन कहलाता है। वोल्फुक किशनर अपचयन LD हाइडों और कीटोनों को हाइडरेजीन की अभिक्रिया के द्वारा और पोटेशियम हाइडरोकसाइड के साथ उच्छ तापमान पर गर्म करके हाइडरोकारबनों में अपचयित किया जाता है। अक्सीकरण LD हाइडों को सरलता से उन कार्बोकसिलिक अमलों में अक्सीकरित किया जा सकता है जिन में कार्बन परमानों की संख्या मूल LD हाइड के बराबर होती है। LD हाइड आसानी से उक्सीकरित हो जाते हैं क्योंकि इनके कार्बोनिल समुह में हाइडोजन परमानों की उपस्तिती के कारण ये बिना किसी आबंध विदलन के OH समुह में परिवर्तित हो जाते हैं। अता LD हाइड के वल प्रबल ऑक्सीकारक कर्मक जैसे पोटेशियम परमेगनेट और पोटेशियम डाइक्रोमेट के द्वारा ही ऑक्सीकरित नहीं होते। अपितु ये मूल भूत इस्थितियों में बिदू ऑक्सीकारक कर्मक जैसे AG2 प्लस और CU2 प्लस आयनों के द्वारा भी ऑक्सीकरित किये जा सकते हैं। कीटोन का ऑक्सीकरण प्रबल परिस्थितियों में होता है। प्रबल आक्सिकारक कर्मक जैसे अमली कृत पोटेशियम, डाइक्रोमेट विलियन या एलकेलाइन पोटेशियम पर्मैकनेट और उच्छता पर्की अविशक्ता होती है। कीटोन के आक्सिकरण के परिणाम सोरूप जो कार्बोकसिलिक अमल बनाता है, उसमें कार्बन परमानों की संख्या मूल कार्बोनिल की यौगिक के कार्बन परमानों की संख्या से कम होती है। टॉलेन परिक्षान एक एल्टी हाइट प्रोपेनल अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट विलियन जो की सिल्वर दरपन के लिए एक टॉलेन अभी कर्मक है, उसको अपचरीद कर देता है, लेकिन प्रोपेनोन जो की एक कीटोन है, उसे नहीं कर पाता। फेलिंग परिक्षान फेलिंग अभी कर्मक में फेलिंग विलियन A और फेलिंग विले B का मिश्रान होता है। फेलिंग विलियन A जलिये कॉपर सिल्फेट और फेलिंग विलियन B रोशेल लवन का एलकेलाइन विलियन होता है, जो की सोडियम पोटेशियम टार्टरेट है। इन दोनों विलाइनों को मिश्रिट किया जाता है और थोड़ा सा एल्टी हाइट विलियन इस फैलिंग अभिकर्मक में डाल कर गर्म करने पर लाल भूरे रंग का अवक्षेप प्राप्त होता है. मेथिल कीटोन का हेलो फार्म अभिकरिया द्वारा आक्सी करन मेथिल कीटोन सोडियम हाइपो हेलाइट जोकी सोडियम हाइट और हेलोजन है इसके विलियन में आक्सी करेथ हो जाते हैं. इस अभिक्रिया से हेलो फार्म और संगत कार्बोकसिलिक अम्र के सोडियम लवण का उत्पादन होता है। ये अभिक्रिया हेलो फार्म अभिक्रिया के नाम से जानी जाती है। अलफा हैडोजन के कारण अभिक्रिया हें। LDHIDON और KETONों के αलफा हाइडोजनों की अमलता LDHIDON और KETONों के αलफा हाइडोजन परमाणों अमलिये होते हैं. ये अमलता कार्बोनियल समों के इलेक्ट्रोण अपनेयन कर लेने के प्रबल प्रभाव और संयुग मेक्षार के अनुनाद द्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है. LDHIDON और KETONों के अलफा हाइडोजन परमाणों की ये अमलता कार्बोनियल समों के इलेक्ट्रोण अपनेयन कर लेने के प्रबल प्रभाव और प्रिणामी एनाइन के अनुनाद द्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है. LDOL संखनन जिन LDHID और KETON में कम से कम एक अलफा हाइडोजन विद्दिमान रहता है, वे तनुक्षार जैसे तनुसोडियम हाइड्रोकसाइड, सोडियम कार्बोनियट आदी की उतप्रेरक की तरह उपस्तिती में एक अभिक्रिया के दौरा हाइड्रोकसी LDHID या KETON LDHID प्रदान करत इन्हें LDHID कहा जाता है, इस अभिक्रिया को LDHID कहते हैं, तनुसोडियम हाइड्रोकसाइड की उपस्तिती में एथिनेल संगनित होकर तरल द्रव का निर्मान करती है, जिसे LDHID कहते हैं, गर्म करने पर LDHID जल को निश्कासित कर असंत्रिप्त योगिक बनाता है, बेरियम हाइड्रोकसाइड की उपस्तिती में प्रोपेनोन की टोल देता है, गर्म करने पर की टोल जल को निश्कासित कर असंत्रिप्त योगिक बनाता है, जब दो भिन भिन LDHID या की टोनों के बीच LDHID होता है, तो उसे क्रोस LDHID कहते हैं, जब एक एथेनेल और प्रोपेनेल के मिश्रन को सोडियम हाइड्रोकसाइड विलियन के साथ गर्म किया जाता है, तो ये चार भिन उत्पात बनाता है, अन्न अभिक्रियाएं कैनी जारो अभिक्रिया ऐसे LDHID जिनमें कोई अलफा हाइडोजन परमाणू नहीं होता, सांद्रक्षार की उपस्तिती में गर्म करने पर स्वा आकसी करण वा अपचयन के दोरा अलकोहॉल और कार्बोकसिलिक अम्र के लवन का मिश्रन बनाते हैं, ये अभिक्रिया कैनी जारो अभिक्रिया कहलाती है, फारमेलडी हाइड सांद्रक्षार पोटेशियम हाइडोकसाइड से अभिक्रिया करके मेथनौल और पोटेशियम फारमेट उत्पन्न करता है, बेंजलडी हाइड सांद्रक्षार सोडियम हाइडोकसाइड से अभिक्रिया करके बेंजिल अलकोहॉल और सोडियम बेंजो प्रतिस्थापन की दर बेंजीन में प्रतिस्थापन की दर से मंद होती है। बेंजल्डी हाइड क्लोरीन और फेरिक क्लोराइड विलियन से अभी क्रिया करता है और मेटा क्लोरो बेंजल्डी हाइड और हाइड्रो क्लोरिक अमल बनाता है। चालीज प्रतिशद फार्मेल्डी हाइट के विलियन को जिसे फार्म मुलीन कहा जाता है इसे जैविक नमोनों के परी रक्षन में और बेकलाइट के विर्चन में उपियोग में लाया जाता है एसे टेल्डी हाइट को एसिटिक अमल, एथिल एसिटेट, वाइनिल एसिटेट, बहुलकों और औश्यदियों के निर्मान में उपियोग में लाया जाता है बेंजल्डी हाइट का उपियोग सुगंध और रंजक उद्योग में किया जाता है एसिटोन और एथिल मेथिल कीटोन सामाने अध्योगिक विलायक हैं कारबोकसिलिक अमल विक कारबोकसिल समोह उपस्तित होता है कारबोकसिलिक अमल कहलाते हैं कारबोकसिल समोह कारबोनिल और हैड्रोकसिल समोह से मिलकर बना होता है अताहिस का नाम कारबोकसिल दिया गया है कार्बोक्सिल समुह के एलिफेटिक एलकिल श्रिंखला या एरिल समुहों में जुड़ने के आधार पर कार्बोक्सिलिक अमल एलिफेटिक या एरोमेटिक हो सकते हैं कार्बोक्सिल समुह का नामकरण एवं सनचना सामाने नाम के अंत में अनुलगन एक अमल लगाते हैं सामाने नाम प्राक्रितिक स्रोतों के लेटिन या ग्रीक नामों से विर्थपन होते हैं उधारन फार्मिक अमल का ये नाम फार्मिका यानि चीटियों का लेटिन नाम से लिया गया है क्योंकि फार्मिक अम्ल को सर्व प्रतम लाल चीटियों के आस्वन से प्राप्त किया गया था एसिटिक अम्ल का ये नाम एसिटम जिसका अर्थ सिरका होता है उससे लिया गया है और ब्यूटेरिक अम्र का नाम ब्यूटिरम यानि मक्षन का लेटिन नाम से प्यूत्पन है IUPAC पदधती में एलिफेटिक कार्बोकसिलिक अम्रों का नाम करण करने के लिए संगत एलकेन के अंग्रेजी नाम के अंत में इस्थित E के स्थान पर OIC अनुलगन लगाया जाता है और इसके बाद अम्र लगाते हैं प्रतिस्थापिद और शाकित श्रंखला वाले अमलों का नाम करण लंबी श्रंखला वाले अमलों के विद्पन्नों के रूप में दिया जाता है। कार्बोक्सल समोह की संख्या गुनात्मक पूर्व लगन डाई ट्राई इत्यादी को ओएक शब्द के पहले लिख कर इंगित किया जाता है। इसका नाम बेंजोईक अमल है। प्रतिस्थापित अमलों के IUPAC नाम बेंजोईक अमल के विद्पन है। कार्बोक्सल समोह की संख्या गुनात्मक अमलों के क्रियात्मक समोह कार्बोक्सल समोह होते हैं। कार्बोक्सल कार्बन नीचे दी गई अनुनाती सनचनाएं प्रदर्शित करता है। कार्बोक्सल कमलों के विद्चन की विद्धियां। प्राथमिक अलकोहल वह एल्डिसाइट से। प्राथमिक अलकोहल और एल्डिहाइड ऑक्सीकरण कर्मकों जैसे क्रोमियम ट्राइऑक्साइट की अमलिये माध्यम में उपस्थिती के द्वारा ऑक्सिक रिथ होकर संगत कार्बोक्सलिक अमलों बनाते हैं। एक डेकेनौल अमलिये माध्यम में क्रोमियम ट्राइऑक्साइट से क्रिया करके डेकेनौइक अमलो बनाता है। एल्किल बेंजीन से एरोमेटिक अमलों को एलकिल बेंजीनों के ख्षार किये पर मेगनेट द्वारा प्रबल आक्सी करंड से विर्चिक किया जा सकता है टालूइन ख्षार किये माध्यम में पोटेशियम पर मेगनेट से क्रिया करके बेंजोईक अमल और जल का निर्माण करते हैं नाइट्राइल और एमाइट से नाइट्राइलों को साइनाइट भी कहा जाता है अमली आक्षार की उपस्तिती में साइनाइटों के जल अबगटन से कार्बोकसिलिक अमल बनता है अमल याक्षार की उपस्तिती में एसिटो नाई ट्राइलों के जलिये अबघटन के द्वारा एथेनोईक अमल बनता है किसी अमल उपस्तिती में प्रोपेनामाइट के जलिये अबघटन के द्वारा प्रोपेनोईक अमल और हमोनियम आयन बनता है जब ग्रीनियार अभिकर्मक को कारबन डाय उकसाइट के साथ शुषक इधर की उपस्तिती में अभिकृत कराया जाता है तो ये कारबोकसिलिक अमल के लवन का निर्माण करते हैं जो खनिज अमलों से संगत कार्बोकसिलिक अमल देते हैं। मेथिल मेगनीशियम प्रोमाइड कार्बन डायोकसाइड के साथ शुष्क इथर की उपस्थिती में कार्बोकसिलिक अमल के लवान का निर्मान करते हैं। जो बाद में अमलिक क्रित होकर एथेनोईक अमल और हाइड्रोक्सी मेगनीशियम रोमाइट का निर्माण करते हैं। एसिल हैलाइड और एन हाइड्राइडों से अमल क्लोराइड जल अबघटित होकर कार्बोकसिलिक अमल बनाता है। Acetyl chloride जल अबघटित होकर Acetic अमल बनाता है. Acetic Enhydride के जल अबघटन से Acetic अमल बनता है. Ester से Esterों के अमलिये जल अबघटन से Methyl Benzoate, Benzoic Aml और Methanol बनाता है. बहुतिक गुण प्रथम नौ-Elephatic Carbosilic Aml अरूची कर गंध वाले रंगहीन द्रव होते हैं, जबकि श्रणी के उच्च सदस से रंगहीन, गंधहीन वा मौम जैसे ठोस होते हैं. Benzoic Aml क्रिस्टली कृत्त ठोस होते हैं. कार्बोक सिलिकमलों का कौथनांग अंत्रा आणविक हाइडोजन आबंध की उपस्तिती के कारण कुछ उच्च होता है, जिसके परिणाम सरूप दुईतक सनचनाओं का निर्मान होता है. प्रथम चार एलिफेटिक सदस से जल के अड़ोगों के साथ अंत्रा आणविक हाइडोजन आबंध निर्मित कर सकने के कारण जल में गुलन्शील होते हैं. एलकिल समोहों के बढ़ते हुए आकार के साथ जल विरागी अनियोन निक्रिया बढ़ने के कारण जल में विलेता कम होती जाती है, अता उच्चिक कारबोक्सलिक अमल जल में लगभग अविले होते हैं. रासायनी कभी क्रियाएं अभिक्रियाएं जिनमें ओएच आबंद का विदलन होता है. अमलता धातू और क्षारों के साथ अभिक्रिया कार्बोकसिलिक अमल सर्वधिक अमलिये कार्बनिक योगिकों में से एक है ये सोडियम धातू के साथ अभिक्रिया करके हाइडोजन गैस मुक्त करते है सोडियम धातू एथेनोईक अमल से अभिक्रिया करके सोडियम एसिटेट देती है और hydrogen gas मुक्त करती है बेंजोईक अमल क्षार्जिक क्रिया करके लवण और पानी बनाते हैं एथनोईक अमल कार्बोनेटों से अभी क्रिया करके कार्बन टाइयोकसाइड गैस निश्काशिस्त करते हैं कार्बोकसिलिक अमल फिनोल से अधिक प्रबल अमल है कार्बोकसिलेट आयन में रणावेश दो विद्धुत रणात्मक परमाणों पर समान रूप से वित्रित होता है जोकी ऑक्सीजन परमाणों होते हैं जबकि फिनॉकसाइड आयन में ये केवल एक ऑक्सीजन परवानों पर उपस्तित होता है। तरहार वेवाहर करता है। अस्थाइत्व प्रदान करके अमल की अमलता को घटा देता है। अमल की अमलता क्लोरो एसिटिक अमल से ट्राइ क्लोरो एसिटिक अमल तक घटती है। COH हाबंध विदलन संबंधी अभिक्रियाएं। कर्बोकसिलिक अमलों को फॉसफोरस पेंटा उकसाइट के साथ गर्म करने पर ये कर्बोकसिलिक अमलों के दो अड़ों से जल के एक अड़ों के निशकासन के द्वारा एन हाइट्राइट बनाता है। ESTRI करन कर्बोकसिलिक अमलों सौंद्र सल्फियूरिक अमलों की उपस्थिती में एल्कोहल्स एक क्रिया करके ESTर बनाता है। फॉसफोरस पेंटा क्लोराइट, फॉसफोरस ट्राइक्लोराइड और थियोनिल क्लोराइट के साथ अभिक्रियाएं। कार्बोक्सिलिक अमल फॉस्फोरस, पेंटा क्लोराइट, फास्फोरस, ट्राइक्लोराइड और थियोनिल क्लोराइट के साथ अभिक्रिया करके अमल क्लोराइडों का निर्मान करता है। से अभिक्रिया करके अमल क्लोराइड और फॉस्फोरस अमल बनाता है। गर्म करने पर ये अमल एमाइड बनाते हैं। कार्बोक्सिलिक समोह संबंधी अभिक्रियाएं। अपचयन कार्बोक्सिलिक अमल लीथियम अलुमिनियम हाड्राइड के द्वारा आसानी से प्रात्मिक अलकोहलों में अपचयित हो जाते हैं। विकार्बोक्सिलिन जब कार्बोक्सिलिक अमलों के सोडियम लवण को सोडा लाइम के साथ गर्म किया जाता है, तब एलकेनो का निर्मान होता है। जब sodium acetate को sodium hydroxide और calcium oxide के साथ गर्म किया जाता है तब ये methane और sodium carbonate का निर्मान करता है. hydrocarbon भाग में प्रतिस्थापन अभिक्रियाएं हैलो जनन ये अभिक्रिया एलीफेटिक, कार्बोक्सिलίक अमल और क्लोरीन या प्रोमीन की बीच लाल फासफोरस की उपस्तिति में होती है. इस अभिक्रिया में कारबोकसलिक अम्ल के अलवा कार्बन परमानु पर कलोरो या प्रूमो समों का प्रतिस्थापन होता है, ये अभिक्रिया हेलफोल लॉड जैलिस की अभिक्रिया कहलाती है वले प्रतिस्थापन एरोमेटिक कार्बोकसिलिक अम्ल इलेक्ट्रोन रागी अभिक्रियाएं प्रधर्शित करते हैं कार्बोकसिलिक समुह एक निश्क्रियक एवं मेटा निर्देशी समुह की भाती वेवहार करते हैं सांदर नाइट्रिक और सल्फियूरिक अम्ल को बेंजोईक अम्ल में मिलाने पर ये मेटा नाइट्रो बेंजोईक अम्ल में परिवर्तित हो जाते हैं। ब्रोमीन और फेरिक प्रोमाइट को बेंजोईक अमल में मिलाने पर ये मेटा ब्रोमो बेंजोईक अमल में परिवर्तित हो जाता है। कारबोकसिलिक अमलों के उप्योग एसिटिक अम्ल का प्रियोग व्रहत रूप से खादे परी रक्षक और मसालों के रूप में होता है। एसिटिक अम्ल अन्य रासाइनों के साथ अभिक्रिया करके और द्योगिक महत्व के बहुत से योगिक बनाते हैं। इनमें सेलिलोस एसिटेट शामिल है, जिसका उप्योग एसिटोन ड्रेयाउन बनाने में आजवलनशील चलचित्र फिल्म, रोगन और प्लास्टिक बनाने में किया जाता है। बेंजोईक अमल खादे परी रक्षक के रूप में नेमित रूप से प्रयोग किया जाता है। साथ ही जीवानू संक्रमन के इलाज में वह अन्ने रसाइनों के साथ मिला कर विकर्षक और इत्री जैसे उत्पादों को बनाने के लिए इसका उप्योग किया जाता है। क्या आप जानते हैं? सिर्के में आम तोर पर एसिटिक अमल का 4-8 प्रतिशत विलियन होता है। बागी मात्रा जल और अन्ने अड़ों की होती है। सिर्के में उपस्तित एसिटिक अमल को एथिनॉल के किडवन से बनाये जाता है। फलों और सबजियों को धोने का सबसे प्रभावी तरीका है। उन्हें तनू यानि जल मिश्रित सिर्के के साथ धोना। सारांश आये हमने जो कुछ भी सीगा है उसे संक्षेब में दोराएं। वे योगज अभिक्रियाएं जो नाभिक रागियों के द्वारा प्रारंब की जाती हैं। नाभिक इसने ही योगज अभिक्रियाएं कहलाती हैं। त्रिविम और इलेक्ट्रोनिक प्रभाव एल्टिहाइडों को की टोनों की तुलना में नाभिक इसने ही आक्रमण के प्रती अधिक अभिक्रियाशील बनाते हैं। एल्टिहाइड आसानी के साथ ऑक्सिक्रित होकर कार्बोकसिलिक अमलब बनाते हैं। एल्टिहाइड अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट विलियन को अपचाइद कर देता है, जो की सिल्वर दरपन के लिए एक टॉलन अभिकरमख है। फैलिंग विलियन, जलिये कॉपर सिल्फेट और सोडियम पोटेशियम टार्ट्रेट जो की एक रोशे लवण है, उसका मिश्रण है। एल्टिहाइडों और कीटोनों के अलफा हैडोजन परमाणूं अमलिये होते हैं। ये अमलता कार्बोनिल समों के इलेक्ट्रोन अपनयन कर लेने के प्रबल, प्रभाव और संयुग में ख्षार के अनुना त्वारा इस्थायत्व प्राप्त कर लेने के कारण होती है। जिन एल्टिहाइड और कीटोन में कम सिकम एक अलफा हैडोजन वित्मान दहता है, वे तनुक्षार जैसे तनुसोडियम हैड्रोकसाइड, सोडियम कार्बोनिटादी की उत्प्रेरक की तरह उपस्थिती में एक अभिक्रिया के द्वारा हैड्रोक्सी एल्टिहाइड या क कीटोन एल्टिहाइड प्रदान करते हैं, इन्हें एल्डोल कहा जाता है, इस अभिक्रिया को एल्डोल अभिक्रिया कहते हैं, जब दो भिन भिन एल्टिहाइडों या कीटोनों के बीच एल्डोल संगनन होता है, तो उसे क्रोस एल्डोल संगनन कहते हैं, वे कार्बनिक य अनुनादी सनचनाई प्रदशित करते हैं। द्योगिक मेहत्व के बहुत से योगिक बनाते हैं।